नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। Kanya Rashi शुक्र का राशि परिवर्तन 17 मार्च से लेकर 10 अप्रैल 2021, गाड़ी, घर, धन, संपत्ति सब कुछ मिलेगा। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं साल 2021 में शुक्र का राशि परिवर्तन होने जा रहा है, तो इसका कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर किस प्रकार का प्रभाव पड़ने जा रहा है। तो दोस्तों, शुक्र ग्रह 17 मार्च 2021 को कुंभ राशि से निकलकर मीन राशि में चले जाएंगे और यहां पर 10 अप्रैल 2021 तक भ्रमण करने वाले हैं। तो 17 मार्च से लेकर 10 अप्रैल तक की जो समय अवधि में कन्या राशि के जातकों के लिए किस प्रकार की स्थितियों को निर्माण होगा, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो देखिए दोस्तों, शुक्र ग्रह की कन्या राशि नीच राशि है। कन्या राशि में शुक्र ग्रह नीच के होते हैं और मीन राशि इनकी उच्च की राशि होती है। मीन राशि में शुक्र ग्रह का गोचर हो रहा है 17 मार्च से और अपनी उच्च की राशि में जाएंगे तो उच्च राशि में जब ये जाएंगे तो कन्या राशि के जातकों के लिए किस प्रकार से बड़ी खुशखबरियां प्रदान करेंगे, किस प्रकार से गाड़ी, घर, धन, संपत्ति इन्हें सब कुछ देते नजर आएंगे, इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे। दोस्तों, इस गोचर के दौरान जो उच्च राशि में जब जाएंगे शुक्र ग्रह तो बड़ी उपलब्धि हासिल कराएंगे कन्या राशि के जातकों के लिए, क्योंकि शुक्र ग्रह को वैदिक ज्योतिष में शुक्र को बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण यानी कि ग्रह माना गया है। खासकर सुख सुविधाओं के लिए महत्वपूर्ण ग्रह माना गया है, क्योंकि शुक्र ग्रह सुख सुविधाओं के कारक माने जाते हैं। मान्यताओं के अनुसार इनको दैत्यों का गुरु कहा गया है। शुक्र के प्रभाव से जातक को वैवाहिक सुख, शारीरिक सुख और भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है, इसीलिए इन्हें सुख का कारक भी कहा गया है। शुक्र ग्रह वैवाहिक जीवन, भोग विलास, कला, प्रतिभा, सौंदर्य का कारक माने जाते हैं। शुक्र ग्रह को पेंटिंग, डांस, डिजाइनर, गायन, वादन, नृत्य, संगीत, थिएटर, सिनेमा, इन सभी चीजों के बारे में जाने जाते हैं। शुक्रदेव यदि जन्म कुंडली पर शुक्र बली ग्रह होते हैं अगर, तो जातक दिखने में सुंदर होता है और सुख सुविधाएं प्राप्त करता है। कम उम्र में ही वाहन का सुख प्राप्त करता है। शुक्र के शुभ प्रभाव से जातक मृदुभाषी होता है। ऐसा जातक कलात्मक चीजों में बहुत ज्यादा निपुण होता है, कला प्रेमी होता है। साथ में ऐसा जातक यदि गायन, वादन, साहित्य, नृत्य इन सभी विषयों पर संलग्न हो जाए तो जीवन में बेहतर सफलताएं प्राप्त करता है। शुक्र के शुभ प्रभाव से जातक मृदुभाषी होने के साथ साथ काम वासना में युक्त होता है। साथ में ऐसा जातक यानी कि इसके लोगों के प्रति ज़्यादा आकर्षित होने के ज़्यादा माहिर होते हैं, ज़्यादा लोगों को आकर्षित करने में बहुत ही माहिर होते हैं और अपनी वाणी से लोगों को यानी कि आकर्षित भी करते रहते हैं। जन्म कुंडली पर यदि शुक्र ग्रह पीड़ित हो जाते हैं तो वैवाहिक जीवन में समस्याओं का सामना करना पड़ता है।
पीड़ित शुक्र के होने पर शरीर में कई प्रकार की बीमारियों का सामना भी करना पड़ता है, जिसमें मस्तिष्क में प्रॉब्लम देखने को मिलती है। आर्थिक जीवन में आर्थिक संकट का सामना निरंतर करना पड़ता है। आइए अब हम आपको बताते हैं कि शुक्र का यह राशि परिवर्तन कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर शुक्र का यह किस प्रकार से परिवर्तन प्रभाव डालेगा। यानी कि कन्या राशि के जातकों के लिए शुक्र का यह राशि परिवर्तन 17 मार्च से लेकर 10 अप्रैल 2021 तक का जो समय अवधि रहेगी, किस प्रकार से गाड़ी, धन, संपत्ति सब कुछ देते नजर आएंगे, इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि वाले जातकों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर शुक्र ग्रह आपके सातवें भाव पे इनका राशि परिवर्तन होने जा रहा है। सातवां भाव होता है हमारे वैवाहिक जीवन का, पार्टनर का होता है। तो कन्या राशि के जातकों, सातवें भाव पे शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए कई तरह की उपलब्धि देकर जाएगा। वैवाहिक जीवन में सुख सुविधाएं प्राप्त कराएगा और अगर आप पार्टनरशिप में व्यवसाय करते हैं तो पार्टनरशिप में बहुत अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा। पार्टनरशिप में व्यवसाय आपका तेजी से चलेगा। पार्टनरशिप में व्यवसाय अगर करते हैं तो आप नई ऊंचाइयों को छूते नजर आएंगे। लेकिन यहाँ पर आपके वैवाहिक जीवन में बहुत ही सुखदपूर्ण स्थितियों का निर्माण होगा। जीवन साथी का सहयोग आपके हर एक क्षेत्र में प्राप्त होगा। आप कम उम्र में ही गाड़ी, वाहन, घर संपत्ति अर्जित करते हुए नजर आएंगे। यानी कुल मिला के कहा जाए तो कन्या राशि के जातकों, शुक्र का यह राशि परिवर्तन आपके लिए कई प्रकार की बड़ी उपलब्धियों से लेकर आएगा। 17 मार्च से लेकर 10 अप्रैल की जो समयावधि रहेगी, यह कन्या राशि के जातकों के लिए बहुत ही लाभदायक रहने वाली है। घर परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपके कैरियर में बड़ी उपलब्धि हासिल होगी। कैरियर में जो समस्याएं चली आ रही थी वो समस्याएं दूर यानी दूर होंगी और आपके यानी कि कैरियर में प्रमोशन को लेकर जो समस्याएं चली आ रही थी वो दूर होंगी और प्रमोशन के योग बनते हुए नजर आएंगे। साथ ही बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त हो सकती है। साथ ही कन्या राशि के जातकों, कैरियर में आपके सैलरी के रूप में बड़ी खुशखबरी आपको मिलती नजर आएगी। साथ ही साथ कन्या राशि के जातकों, गाड़ी खरीदने का, वाहन सुख प्राप्त करने का अच्छा अवसर आपको प्राप्त होगा। यानी कि 17 मार्च से लेकर 10 अप्रैल की समय अवधि में आप वाहन की खरीदारी कर सकते हैं या प्लानिंग कर सकते हैं। घर बनाने का जो काम अधूरा पड़ गया था, अधूरा छूट गया था, उसे पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही अपने घरेलू जीवन में कुछ सुख सुविधाओं पर आप वृद्धि करते हुए नजर आएंगे, कुछ खरीदारी करते हुए नजर आएंगे। आप इसमें शुक्र के शुक्र से संबंधित कुछ काम कर सकते हैं। अगर आप व्यापारी हैं, कपड़े के व्यापारी हैं, तो इन क्षेत्रों में आपको जबरदस्त आपको लाभ होगा। या आप वाहन का व्यापार करते हैं, जैसे कि वाहन के बहुत से बहुत से लोग शोरूम खोल के रखे हैं, तो इन्हें अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिलेगा। शुक्र का यह राशि परिवर्तन कन्या राशि के जातकों के लिए कई तरह से अच्छे लाभ देकर जाएगा। बिजनेस व्यापार अगर करते हैं तो कन्या राशि के जातकों बिजनेस व्यापार में अच्छे खासे मुनाफे देखने को मिलेंगे। कुछ आपके इंपॉर्टेंट डील जो आपकी रुकी थी वो फाइनल होती नजर आएगी। साथ ही साथ लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट से अच्छा खासा मुनाफा यानी कि कमाते हुए नजर आएंगे। आर्थिक संकट आपका जो यानी परेशानी थी जो आर्थिक संकट में वो दूर होंगी। साथ ही साथ धन अर्जित करते हुए नजर आएंगे। आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा और आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा कन्या राशि के जातकों के लिए। कन्या राशि के जातकों, शुक्र का यह राशि परिवर्तन आपके घरेलू जीवन में लाभ तो देगा, साथ ही साथ वैवाहिक जीवन में भी बहुत ज्यादा सुखद पूर्ण देखने को मिलेगा। संतान संबंधी बड़ी योजनाएं बना सकते हैं, संतान की नई प्लानिंग कर सकते हैं। कन्या राशि के जातकों, प्रेम जीवन में मधुरता देखने को मिलेगी, प्रेम जीवन में मिठास देखने को मिलेगी। साथ ही साथ इस दरमियान स्टूडेंट के लिए, विद्यार्थियों के लिए भी बहुत ही ज्यादा लाभदायक स्थितियों का निर्माण होगा, क्योंकि एक तो देखिए आपके लिए बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं और शुक्र उच्च के राशि में है। शुक्र का उच्च के राशि में आना कन्या राशि के जातकों के लिए बड़ी उपलब्धि देकर जाएगा। खासकर कन्या राशि के जातकों, शुक्र ग्रह जब अपनी उच्च की राशि में आते हैं तो गाड़ी, वाहन, इन दो चीज को जरूर सुख प्रदान करते हैं। चूंकि वाहन के कारक शुक्र ग्रह माने जाते हैं तो वाहन का सुख आपको इस दरमियान जरूर प्राप्त होगा। साथ ही साथ कन्या राशि के जातकों, इस समय सेहत में भी सुधार देखने को मिलेगी। अगर कोई प्रॉब्लम, अगर आपके सेहत में संबंधी कोई प्रॉब्लम थी तो उसमें आपको निजात मिलेगी और बेहतर स्वास्थ्य का लाभ प्राप्त करते हुए नजर आएंगे। लेकिन बाहर की खान पीन की चीज़ों से आपको सावधानी बरतनी है। बाहर की चीज़ें बिल्कुल ना खाएं पिएं, बल्कि अपने सेहत का ध्यान रखने के लिए योगाभ्यास जरूर करें। घर परिवार में यानी खुशियों का माहौल देखने को मिलेगा। जो सिंगल जातक हैं उनके विवाह तय हो सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा खुशियों से भरा रहने वाला है। तो कन्या राशि के जातकों, ये जो शुक्र का राशि परिवर्तन होगा आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लकी रहने वाला है। आपके घर में खुशियों का माहौल इसलिए भी देखने को मिलेगा क्योंकि आपके घर में नई खुशखबरी मिल सकती है। आपके घर में सिंगल जातकों के विवाह तय हो सकते हैं और विवाह तय होने से अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा और आपके घर में कुछ धर्म कर्म के कार्य होते नजर आएंगे, मांगलिक कार्यक्रम होते नजर आएंगे। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, समाज के प्रति आपका रुख ज़्यादा अच्छा रहेगा, सामाजिक कार्यों में आप ज़्यादा संलग्न रहेंगे। और साथ ही कन्या राशि के जातकों, आपकी जो रुचि होगी इसमें गायन में, कला में, नृत्य में, संगीत में ज़्यादा रहेगी। और कन्या राशि के जातकों, अगर बैंकिंग के क्षेत्र से आप जुड़े हुए हैं, बैंकिंग के क्षेत्र से आपका काम है तो ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। अगर आप सोने चांदी के व्यापारी हैं तो लाभ होगा। यानी हर एक क्षेत्र में कन्या राशि के जातकों आपको लाभ की स्थितियां जरूर निर्माण होगी, क्योंकि शुक्र का यह राशि परिवर्तन आपके लिए कई तरह के लाभ देकर जाएगा। तो कन्या राशि के जातकों, ये जो शुक्र का राशि परिवर्तन रहेगा बहुत ही ज़्यादा आपके लिए लाभकारी रहेगा। और कन्या राशि के जातकों, 17 मार्च से लेकर 10 अप्रैल 2021 की जो समय अवधि रहेगी बहुत ही शानदार रहेगी। यहाँ पर कन्या राशि के जातकों उपाय की बात करें तो देखिए, आपको शुक्र के शुक्र से संबंधित आपको कुछ दान दक्षिणा करना चाहिए। खासकर शुक्रवार के दिन आपको शिवलिंग पर चावल जरूर अर्पित करना चाहिए ताकि आपको और ज्यादा आपके लाभ में वृद्धि देखने को मिले। तो ये था कन्या राशि के जातकों के लिए शुक्र का राशि परिवर्तन के दरमियान 17 मार्च से लेकर 10 अप्रैल 2021 की राशिफल। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करिए। जय।